Subscribe की जए Something New India को और प्रेस करें पेल आइकन पे और चूस करें All Notifications को जिससे हमारे latest वीडियो की Notification आपको सबसे पहले मिल सके Hey guys, this is Harsh and you're watching Something New India's YouTube channel So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको बता हूँगा, आप काइन मास्टर से अपनी वीडियो में Echo Effect को कैसे एड़ कर सकते हैं तो इससे पहले मूव करें आज की वीडियो की तरफ आपसे एक रिक्वेस्ट है अभी तक हमारे चैनल को अब तक आपने सिस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सिस्क्राइब कर दे और अगर वीडियो अच्छी लगती तो लाइक और शेयर कर दे तो चलिए मूव करते हैं आज की वीडियो की तरफ पल्ली तरफ求 yelp काइन मास्टर का डैशबूट आपको राइट साइड में आपके मीडिया को आप्शन आ रहोगा तो आपको इस पर टेश्ट करना है और उस वीडियो को आपको इंपोर्ट कर लेना है जिस वीडियो में आपको एको इफेक्ट एड करना है तो इस वीडियो को मैं चूस कर लेत तो आपको में इस वीडियो को प्ले करके दिखा देता हूँ पहले तो आपको अपने वीडियो पे यहां पे टैप करना है और आपको यहां पे एक सिजर का आइकन आरोगों तो आपको इस पे टेश करना है और आपको यहां पे इस ट्रैक्ट ऑडियो को आप्शन आरोगों तो आपको इस पे टेश करना है उसके पाद आपको अपने ऑडियो पे टेश करना है जो आपने यहां पे इस ट्रैक्ट किया है उसके अधात left side में देख सकते हो, आपको यहाँ पर three dots को option आ रहोगो, तो आपको उसे पर touch करना है, और यहाँ पर duplicate को option पर touch कर देना है, अब guys जो आपने audio को यहाँ पर duplicate add के आपको उसे पर touch करना है, और आपको इसे थोड़ा सा पीछे कर लेना है, बस इतना, उसके बाद इ touch कीजिए, और आपको यहाँ पर background का option आ रहोगो, आपको उसे पर touch कर के सी enable कर देना है, तो चलिए मैं आपको प्ले कर कर रिखा देता हूँ, तो इस प्रोसेस से आप काइन माश्टर से अपने वीडियो में echo effect को add कर सकते, तो आप मुझे परताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, वीडियो इसी लगती तो वीडियो कीजिए like, share और चानल को ज़रूर कीजिए subscribe और साथ में bell icon को भी press कर दिजिए, जिससे मैं जब लोग करूँ तो इसकी notification आपको मिल सके, तो बस आज लिए नहीं, मिलता हूँ आपसी नेक्स्ट वीडियो में, तक तक के लिए, goodbye